सब्सक्राइब कीजिए Herbal Maza चैनल को और बेल आइकन को दबाइए latest herbal home remedies video सबसे पहले देखने के लिए और ये बिल्कुल फ्री है।
Welcome दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है कैसे आप पीनिस पंप को यूज़ करके और 15 इंग्रेडिएंट्स वाले ऑयल को यूज़ करके अपनी पीनिस की लंबाई को एक से तीन इंच तक और गिर्थ को एक से दो इंच तक बढ़ा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। ये पीनिस पंप है और इसमें ये हैंड पंप है, इसके थ्रू हम वैक्यूम डेवलप करते हैं पीछे की तरफ इसको पुश करके। और इसी के साथ इसके अंदर एक फाइन प्लास्टिक का बना हुआ पीनिस सिलेंडर होता है जिसके अंदर पीनिस को फिट करना होता है। ये दूसरा पोर्शन है और थर्ड जो पार्ट है इस पीनिस पंप का, ये ट्यूब है जो कि इन दोनों को जोड़कर दिखाऊंगा मैं आपको आपको ये ट्यूब है और इसके अंदर कुछ रबर्स रखी हुई हैं जो कि आपको पीनिस सिलेंडर के ऊपर फिट करनी होती है जबकि आपको उसको यूज़ करना होता है। देखिए मैं आपको फिट करने का तरीका बता देता हूँ। इसके लिए मैं आपको बताता चलता हूँ कि जैसे कि आप पीनिस पंप को यूज़ करेंगे तो पीनिस पंप के यूज़ करने के साथ साथ विद इन वन मंथ आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। ज़्यादातर जितने भी हम लोगों के पास कमेंट्स आए हैं और जिन लोगों ने इसको लिया है उन लोगों ने बहुत ही अच्छा रिजल्ट इसका बताया है। तो मैं आप सभी लोगों को सजेस्ट करूंगा कि जिन लोगों ने अब तक पीनिस पंप नहीं लिया है और वो ऑयल जिसमें 15 इंग्रेडिएंट्स हैं वो नहीं यूज़ किया है तो आप उसे यूज़ करके बनाकर यूज़ करके ज़रूर देखें। और इसको यूज़ करने का मेथड ये देखिए कि ये ट्यूब है रबर को, इसको हम इसको फिट कर लेते हैं टाइट वाली साइड से और इसके अंदर एक पोर्शन होता है बारीक साइड का, बारीक मुंह वाला और एक मोटे मुंह वाला। तो मोटे वाले मुंह वाले पोर्शन को हम इसके में इस पीनिस पंप की सिलेंडर पीनिस पंप सिलेंडर के अंदर फिट कर लेते हैं अच्छी तरह, बहुत इजीली फिट हो जाएगा। और ये जो बारीक पॉइंट है इसको हम हैंड पंप में अच्छी तरह से फिट कर देते हैं। अब ये हमारा पीनिस पंप यूज़ करने के लिए बिल्कुल रेडी है, हम इसको यूज़ कर सकते हैं। अब आप इसको बाएं हाथ में अपने हैंड पंप और दाएं हाथ से आप पीनिस को इसके अंदर एंटर करेंगे और जैसे ही आप इसके अंदर प्रेशर बनाएंगे आप पीनिस पंप में देख सकते हैं कि इसमें प्रेशर बनता जा रहा है और ये जो मैंने ग्लव्स पहने हुए हैं ये अंदर की तरफ खींचा चला आ रहा है क्योंकि इसमें प्रेशर बन गया है। अब अगर हम इसके ऊपर वाले पोर्शन को अंदर की तरफ करते हैं तो इसका प्रेशर नहीं निकलेगा और जैसे ही हम इसको बाहर की तरफ करेंगे ये एयर बाहर निकल जाएगी। तो चलिए हम आपको दिखाते हैं कि हमें कैसे यूज़ करना है ऑयल के साथ इस पीनिस पंप को। सपोज़ ये पीनिस है और पीनिस को हम सबसे पहले ऑयल से अच्छी तरह लगा लेते हैं ऑयल को पीनिस के ऊपर।
पिछली वीडियोस में मैंने इस ऑयल को बनाना आपको सिखाया हुआ है, जो कि मैं अभी आपको मसाज करके दिखा रहा हूँ और इसको पीनिस पर लगा के दिखा रहा हूँ। इसके बड़े अच्छे रिजल्ट्स आए हैं, आप ज़रूर बनाकर उसको यूज़ करें। और इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है, आप उसमें जाकर 15 इंग्रेडिएंट वाला ये ऑयल बनाना सीख सकते हैं। अब हम पीनिस पंप में पीनिस को एंटर करने से पहले पीनिस के चारों तरफ से और ग्लांस पीनिस पे भी अच्छा खासा तेल लगा लेते हैं, जिससे कि वो चिकना हो जाता है और ये पीनिस एंटर करने में भी और पीनिस एंटर कर, करते वक्त इजीली एंटर हो जाता है। और साथ में इसकी जो पोर्स जब ओपन होते हैं तो उस पोर्स के अंदर ये ऑयल भी धीरे धीरे चला जाता है। तो पीनिस पे जब ऑयल लगाएंगे तो इसको हम अंदर करेंगे और जैसे ही हम अंदर करेंगे तो पीनिस धीरे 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 इरेक्ट होना शुरू हो जाएगा। ऑब्वियसली ये इरेक्ट हो ही जाता है कंडीशन में, और जब इरेक्ट हो जाए या ना इरेक्ट हो, लेकिन जैसे जैसे आप इसमें प्रेशर बनाएंगे तो ये इरेक्ट हो जाएगा। अब आपको इसको कम से कम इस पोजीशन के अंदर थ्री टू फोर मिनट तक आपको वैक्यूम बनाकर रखना है। इसके बाद आप वैक्यूम बनाने के बाद आपको कम से कम इतनी देर वैक्यूम बनाना है और ऐसा इतना वैक्यूम बनाना है कि आपको पेन फील ना हो। वैक्यूम जब बन जाए कम से कम तीन मिनट तक आप वैक्यूम बना के रखेंगे, उसके बाद फिर आप इसकी एयर को रिलीज कर देंगे और फिर अपने पीनिस को बाहर निकाल लेंगे। उसके बाद कम से कम एक दो मिनट आप फिर आराम से पीनिस को ढीला छोड़ देंगे। उसके बाद फिर आप इसको रिपीट करेंगे सेकंड टाइम, फिर थर्ड टाइम, तीन बार आप ऐसा करेंगे तो कम से कम 10 से 15 मिनट तक आप इस पीनिस पंप को दिन में एक बार यूज़ कर सकते हैं। और पीनिस पंप 10 से 15 मिनट यूज़ करने के बाद आपको अपने पीनिस की इस 15 इंग्रेडिएंट वाले ऑयल से मसाज करनी है। इसके अलावा भी आप कोई अच्छा ऑयल यूज़ कर सकते हैं। इस ऑयल का बनाने का मेथड मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ से जाके आप डायरेक्ट उस वीडियो को देख सकते हैं। तो इस पीनिस को आपको अच्छी तरह कम से कम एक से दो एम एल ऑयल लेकर अच्छी तरह से पीनिस के चारों तरफ लगाना है और उसको अपवर्ड पोजीशन में आगे की तरफ हल्के हाथ से स्ट्रोक्स देने हैं, जिससे कि आपकी पीनिस की जो मसल्स हैं वो आगे की तरफ स्ट्रेच होती हैं, खिंचती हैं और उनके अंदर, उनके पोर्स के अंदर जैसे ही ऑयल जाता है तो उसके अंदर स्ट्रेंथ पैदा करता है। आप दोबारा आप इस पर ऑयल लगाएं, फिर उसके बाद आप इसको बैकवर्ड पोजीशन के अंदर पाँच से सात बार स्ट्रोक देंगे। इस तरह करके आपको ऑयल इस पर अप्लाई करना है। कम से कम एक से दो एम एल आपको ऑयल लगाना है और कम से कम तीन से चार मिनट तक आपको मसाज करनी है दोनों पोर्शन में। और इसके ऊपर वाले पोर्शन में स्पेशली आपको थोड़ा हल्के हाथ से मसाज करनी है। आप मसाज करते हुए अगर आ, आपको लगता है कि वीर्य स्खलित होने वाला है तो आप रुक सकते हैं। ऊपर के पोर्शन पोर्शन में और दाएं बाएं के पोर्शन में आपको ख़ास तौर पर लगाना है और ग्लांस पीनिस को छोड़ देना है। इन तीनों पोर्शन पर अच्छी तरह मसाज करनी है और धीरे धीरे जैसे आप मसाज करेंगे तो ये इसका इंक्रीज साइज़ इंक्रीज़ होना शुरू हो जाएगा और गिर्थ भी इंक्रीज़ होना शुरू हो जाएगी। तो दोस्तों आप इस तरह यूज़ करें और अगर आपको अभी भी कोई कन्फ्यूज़न है तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट करें और जो मैंने आपको व्हाट्सएप पर नंबर दिया है, व्हाट्सएप नंबर मेरा है, आप उस पर मुझे कॉल भी कर सकते हैं और आप मुझसे उसके बारे में कुछ पूछ भी सकते हैं। तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया।